नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। लगातार Bihar में शराबबंदी की पोल खुल रही है। कल जिस तरीके से प्रमंडलीय आयुक्त पहुंचे थे अतिक्रमण को हटाने और वहां पर शराबबंदी की पोल खुल गई, इसको लेकर लगातार विपक्ष हमलावर है। Bhai Virendra जी हमारे साथ RJD के मुख्य प्रवक्ता। जिस तरीके से प्रमंडलीय आयुक्त संजय अग्रवाल खुद पहुंचते हैं, लोगों की बस्तियों को उजाड़ते हैं अतिक्रमण के नाम पर, लेकिन सरकार को कहीं ना कहीं गाल पे तमाचा पड़ जाता है।
निश्चित रूप से हम तो कहा कि कहीं भी शराबबंदी नहीं है। सरकार अपने रसूखदार नेताओं से वसूली करवा रही है। जो जनता के गाड़ी कमाई का पैसा है, जो राजस्व वसूली होना चाहिए, सरकार के खाते में जाता तो जनता के विकास होता, लेकिन ये राजस्व की वसूली करवा रहे हैं अपने रसूखदार नेताओं के, अपने एनडीए के नेताओं से। और इनके रसूखदार नेता थाना प्रभारी और एसपी, डीएसपी से मिलकर और मालो माल हो रहे हैं। और ये अपने पीठ को अपने से थपथपाते हैं कि शराबबंदी है। शराबबंदी पूरे Bihar में कहीं नहीं है। आप ये देख लीजिए, जेल के सलाखों में चालीस हजार से ज़्यादा गरीब लोग को बंद किया गया है। जो कभी शराब पी लिया, जो बेच रहा है उसको नहीं किया जा रहा है, जो ठेकेदार है उसको नहीं किया जा रहा।
लेकिन कल आयुक्त ने तो कल कहा डीएमएस और एसएसपी को की कार्रवाई की जाए कि
नहीं, कार्रवाई तो रोज मुख्यमंत्री करते हैं, लेकिन कार्रवाई कहीं नहीं होती है, क्योंकि सब जगह से आरसीपी टैक्स वसूली होता है और मुख्यमंत्री को जाता है, सरकार को जाता है आरसीपी टैक्स, इसलिए सरकार केवल बयानबाजी करती है, क्योंकि उनके साथ मीडिया के लोग हैं।
जो कल अतिक्रमण हटाया गया था उसके बाद जितने गरीब लोग हैं वो सभी कल Tejashwi Yadav के घर पर पहुंचे थे, जहां पर उन्हें शाल और कंबल मिला है।
नहीं नहीं, हम लोग हम लोग दम गरीब के साथ हैं और कभी भी किसी को उजारने के पहले उसको बसाने का उपाय करें। और नीतीश कुमार गरीबों के वोट से ही सरकार में हैं और मुख्यमंत्री बने हैं और हमारे वोट से बने हैं और हमारे लोग को तबाह कर रहे हैं। गरीब हमारे साथ है और हम गरीब की लड़ाई लड़ने के लिए आगे तैयार हैं।
तो झुग्गी झोपड़ी वालों को क्यों तंग किया जा रहा है?
नहीं, तंग किया जा रहा है कि वो वोट लालू यादव का है, आदरणीय लालू यादव का वो वोट है, इसलिए वैसे लोगों को तंग किया जा रहा है। इसलिए माननीय Tejashwi Yadav आज दौरा करेंगे और हम लोग उनकी लड़ाई लड़ेंगे,
लड़ाई लड़ेंगे। इस साल 2020 में क्या लगता है वो जो झुग्गी झोपड़ी वाले हैं सरकार को उखाड़ फेंकेंगे? जैसे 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 उनकी झोपड़ी।
एकदम उखाड़ फेंकेंगे। जनता तो तय कर ली है पहले ही कि माननीय मुख्यमंत्री जी गद्दी खाली करो कि हमारा नेता Tejashwi Yadav आ रहा है। ये तो पहले ही से नारा हो गया है।
और आप क्या भरोसा दिलाते हैं कि अगर आपका सरकार आ गई तो क्या इनको न्याय मिलेगा?
निश्चित रूप से कहीं न कहीं इनको बसाने का उपाय करेंगे और ऐसे उजारा हमारे सरकार में, हमारी सरकार जब थी आदरणीय लालू प्रसाद यादव, आदरणीय मुख्यमंत्री तत्कालीन मुख्यमंत्री राबड़ी देवी जी थी, तो ऐसे गरीबों को तंग नहीं किया जाता था। जिस तरह से तंग किया जा रहा है, ये सामंती लोगों की सरकार है, इसलिए सामंती लोग जिस तरह से करते हैं वैसे ही सरकार कर रही है।
देखिए, झुग्गी झोपड़ियों वालों को उजाड़ा नहीं जाएगा, उनको बसाया जाएगा, ऐसा साफ कर दिया है Bhai virendra ने। और सिंहासन को खाली करने का आदेश जनता दे रही है। देखने वाली बात यह है कि विपक्ष के इन दावों में कितना दम दिखता है। आठ से नौ महीने का वक्त रह गया है, आप भी इंतजार कीजिए और तब तक सभी खबरों को Live Cities के माध्यम से देखते जाइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।